हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube study channel study with shipra Tire पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जेल प्रहरी का admitcard. व्यापम के द्वारा यानी पीईबी के द्वारा जेल प्रहरी का admitcard जारी कर दिया गया है, तो आप कैसे उसे चेक कर सकते हैं इस वीडियो में हम वो देखेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए चेक करते हैं admitcard. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जैसे ही आप गूगल पे पीईबी टाइप करेंगे, पीईबी टाइप करके सर्च कीजिएगा। उसके बाद आप पीईबी के ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंचेंगे तो यहाँ पे आपको ENGLISH में देखना है, HINDI में, जिसमें भी देखना है आप वो सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद में यहाँ सामने ये देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ गए हैं। यहाँ पे सामने दे रहा है टेस्ट admitcard, ठीक है, test admit card jail department प्रहरी कार्यपालिका रिक्रूटमेंट टेस्ट 2020। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे फ्रेंड्स सामने इंस्ट्रक्शन वाला पेज ओपन हुआ है जिसमें लिखा है advisory for candidate regarding COVID nineteen, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के लिए कहा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम से रिलेटेड है फ्रेंड्स, इसलिए आप एक बार इसे पूरा रीड कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे ये ENGLISH में भी दिया है और HINDI में भी। यहाँ पे ये पूरा इंस्ट्रक्शन दिए हुआ है सेंटर के लिए, रफ शीट के लिए। जैसे यहाँ पे देखिए रफ शीट का ये पॉइंट दिया हुआ है कि rough sheet will be kept at all desk before start of exam by invigilator wearing gloves to ensure hygiene, ठीक है। यानी एग्जाम स्टार्ट होने से पहले ही उन लोगों को रफ शीट डेस्क पे रखनी होगी, ठीक है। ये सब इंस्ट्रक्शन इन्विजिलेटर और सेंटर के लिए है, पर एक बार आप लोग भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कैंडिडेट्स के लिए भी रिलेटेड है सारी चीज़ें। तो यहाँ पे ये सब इंस्ट्रक्शन आप पढ़ लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे ये एट टाइम ऑफ एंट्री में यहाँ पे लैब नंबर वगैरह डिटेल सारी दी हुई है यहाँ पे, advisory for candidate regarding COVID nineteen, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंस्ट्रक्शंस पूरे हैं, आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं। यहाँ पे शो सिंप्लीफाइड व्यू है ना, अगर आप मोबाइल में ओपन करेंगे तो आप सिंप्लीफाइड व्यू पे क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट इस टाइप से भी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से भी आप पूरे इंस्ट्रक्शंस पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करें हम admitcard चेक करने की, तो admitcard चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद में यहाँ से इसे क्लोज कर दीजिएगा तो ये विंडो दिखेगी आपको। यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। Download print out of the test admit card enables candidates to enter in the examination centre, ठीक है। admitcard के साथ ही आपको एंट्री दी जाएगी, नहीं तो नहीं दी जाएगी। इसके बाद में सेकंड पॉइंट है candidates will not be allowed to enter in the examination centre after the reporting time. Reporting time के बाद एंट्री नहीं मिलेगी। इसके बाद में थर्ड पॉइंट है candidate should bring original photo ID to enter in the examination centre as per rule book, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, जो आपके ओरिजिनल फोटो आईडी होनी चाहिए कोई सी भी एक, है ना, लाइसेंस हुआ, आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ, ठीक है, तो वो आप अवश्य ले जाइएगा और ई आधार कार्ड नहीं चलेगा, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है e Aadhaar card will be valid only if verified by U I D A I, ठीक है। ई आधार कार्ड चलेगा लेकिन कब, जब सिर्फ वो वेरीफाइड हो U I D A I से, ठीक है, तभी ई आधार कार्ड चलेगा। पर फ्रेंड्स हो सके तो आपके पास दूसरे या ओरिजिनल फोटो आईडी हो वही लेके जाइएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। इसके आगे fourth point, candidate should complete compulsory paste the self attested photo in the second part of test admit card, ठीक है। admitcard के नीचे सेकंड पार्ट होता है ना, हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड रहता है, ठीक है। तो जो सेकंड पार्ट नीचे का होता है वहाँ पे फोटो लगानी रहती है, ठीक है। उसके बाद में fifth point, mock test is available on PEB website, ठीक है। मॉक टेस्ट अवेलेबल है कि ऑनलाइन एग्जाम आपको कैसे देना है वो पीईबी की वेबसाइट पे अवेलेबल है। इसके बाद में candidates can enter in the examination hall after the biometric process, ठीक है। बायोमेट्रिक प्रोसेस के बाद ही एंट्री की जाएगी आपकी। फिर after the completion of online examination the score of the candidates will be displayed on the computer screen. जो फ्रेंड्स स्टेट एग्जाम्स होती हैं या एमपी की एग्जाम्स होती हैं उसमें आपके जो मार्क्स है वो तुरंत आपको एग्जाम के बाद ही पता चल जाते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही एग्जाम कंप्लीट हो तो फटाफट सबमिट करने के चक्कर में ओके, आखिरी में ओके ऑप्शन आता है, जल्दी सबमिट करने के चक्कर में आप स्कोर देखना मत भूल जाइएगा क्योंकि लास्ट में स्कोर बताते हैं, ठीक है, कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है इसलिए स्कोर्स तुरंत पता चल जाते हैं। इसके बाद में only test admit card and original photo ID is allowed in the examination hall, other things are strictly prohibited, ठीक है। यानी कि सिर्फ आपका जो admitcard रहेगा और एक ओरिजिनल फोटो आईडी और साथ में एक फ़ोटो जो उस पर admitcard पे आप पेस्ट करेंगे, सिर्फ यही तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको और कुछ एग्जामिनेशन हॉल में लेके नहीं जाना है, ठीक है। जहाँ पे सारी चीज़ें दे रहा है कि ये सारी चीज़ें बैन है, तो ये इंस्ट्रक्शंस भी एक बार पढ़ लीजिएगा, साथ ही जो फ्रंट में इंस्ट्रक्शन है वो भी पढ़ लीजिएगा। अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। बाकी फ्रेंड्स अब देखते हैं कि admitcard कैसे पता चलेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पे देखिए ये दे रहा है एप्लीकेशन नंबर, जो आपने फॉर्म भरा था उस पर आपका एप्लीकेशन नंबर आया होगा, तो वो एप्लीकेशन यहाँ पे आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ फ्रेंड्स इस फॉर्मेट में ही डालिएगा, है ना, D D slash M M slash Y Y, ठीक है। जैसे 20 जून 1994 अगर आपकी डेट है तो 20, ठीक है, फिर स्लैश जीरो सिक्स स्लैश फिर 1994, है ना, 1994 ऐसे डालिएगा। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी है उसको इस फॉर्मेट में डालिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो भी यहाँ पे कैप्चा में नंबर वो मांग रहा है उसको करके यहाँ पे एंटर कीजिएगा और सर्च पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप फ्रेंड सर्च पे क्लिक करेंगे नंबर और डीओबी डाल के, वैसे ही क्या होगा, आपके सामने आपका एक पेज ओपन होगा जिसमें आपका नाम, रोल नंबर, डेट, ठीक है, एग्ज़ाम डेट कब है, एग्ज़ाम का दिन कौन सा है, टाइमिंग क्या है और आपका सेंटर कहाँ आया है ये बताएगा। उसके नीचे फ्रेंड्स लिखा होगा कि आप इसको तीन दिन पहले डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी की एग्ज़ाम थर्टी को है तो थर्टी से थ्री डेज पहले वो उस कॉल लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी सिर्फ ये बताएगा कि आपका रोल नंबर क्या है, एग्ज़ाम सिटी क्या है, डेट क्या है, डे क्या है और एग्ज़ाम का टाइम क्या है। अभी सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। साथ ही में फ्रेंड्स यहाँ पे ये नीचे दे रहा है download advisory for candidates regarding COVID nineteen, ठीक है। तो इस पे आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो ये एक डाउनलोड होंगे इंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो ये वो ही इंस्ट्रक्शन है, बाकी इसे भी आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये जो स्टार्टिंग में इंस्ट्रक्शन बता रहे थे वही इंस्ट्रक्शन यहाँ पे भी उन्होंने प्रोवाइड करे हैं, तो इसे ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि ये कैंडिडेट से रिलेटेड भी है और एग्जामिनेशन सेंटर से रिलेटेड भी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे फ्रेंड्स ये दे रहा है एग्ज़ाम रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या कैरी करना है यहाँ पे, जैसे ये वाला पॉइंट मैं बता देती हूँ। In case of candidate with scribe, both the candidates and the scribe must bring their own mask, ठीक है। एक तो आपको मास्क लेके जाना है, साथ ही में एग्जाम रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स जो है कौन कौन से, admitcard, आईडी, फोटो, ठीक है। उसके बाद simple transparent ball point pen, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लू ब्लैक कोई सा भी चलेगा, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे लिखा है ट्रांसपेरेंट बॉल पॉइंट पेन, ठीक है। ट्रांसपेरेंट बॉल पॉइंट पेन ले जाना है। उसके बाद में फोटोग्राफ जो आप वहाँ उस पर लगाएंगे admitcard पे, आपका हैंड सैनिटाइज़र फिफ्टी एम एल का, और आपके अगर वाटर बॉटल ले जाते हैं तो वो भी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही ये बाकी इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए हैं, तो ये आप रीड आउट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। हम स्टडी के वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं फ्रेंड्स, है ना, रिक्रूटमेंट के साथ साथ स्टडी के वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं। तो अपनी प्रिपरेशन जारी रखने के लिए shipra Tire चैनल से ज़रूर जुड़िएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों को भी इस बारे में पता चल सके कि admitcard आ चुका है, और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कीजिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री महाकाल।